गाइस यार पोकेमॉन एनिमे एक ऐसा एनिमे है जिसके काफ़ी सारे सीजन्स आ चुके हैं और यार इन सारे सीजन्स के साथ ही हम लोगों को नए नए पोकेमॉन भी इंट्रोड्यूस होते रहते हैं। अब यार जैसे कि तुम लोग जानते हो इसके अंदर काफ़ी सारी मिस्ट्रीज भी है और यार इसके अंदर के पोकेमॉन्स अलग अलग जीवों या फिर किसी भी चीज़ से इंस्पायर्ड है। वेल यार आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि यार कुछ ऐसे पोकेमॉन्स जो कि यार रियल माइथोलॉजी पे बेस्ड है और यार ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है और क्रीपी भी। वेल यार आज के इस वीडियो में मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ है pokedon to इस वीडियो में मेरा साथ देने के लिए, और उसके चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और यार उसका कमेंट पिन किया हुआ भी मिल जाएगा और एंड स्क्रीन पे भी उसके चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो उसको चेकआउट करना मत भूलना। और यार अभी ज़्यादा टाइम को वेस्ट नहीं करेंगे, अपनी ये वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Number ten Froslass. तो फ्रोसलेस एक आइस एंड घोस्ट टाइप की पोकेमॉन है एंड आप लोग इसके टाइपिंग से हिंट लगा सकते हो कि किसके ऊपर बेस्ड होगी। अगर नहीं पता चला तो ये बेस्ड है यूकियोना नाम के एक वुमेन के ऊपर जो कि जापानीज मैथोलॉजी से बिलोंग करते हैं एंड जापानीज के कहानियों में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। एंड आप लोग इसके डिज़ाइन को भी देख सकते हो, फ्रोसलेस ने भी एक किमोनो पहना है एंड ये जो यूकियोना होती थी वो भी एक किमोनो पहनती थी। अब यूकियोना के बारे में काफ़ी अलग अलग कहानी है, जैसे कि पहाड़ी इलाकों में जहाँ पे काफ़ी बर्फ़ पड़ती थी वहाँ पे यूकियोना इंसान का भेष लेकर जाती थी मदद के लिए किसी इंसान के पास एंड उनसे दोस्ती बना लेती थी। बट जब वो इंसान इसका ट्रू नेचर डिस्कवर कर लेता था तो ये उसको मार के उसका खून पी जाती थी। और दूसरे कहानियों में हमें ये पता चला है कि यार ये घर के अंदर घुस के बच्चों को चोरी कर लेती थी। तो हाँ यार दोनों ही मिथ्स काफ़ी ज़्यादा हॉरिफाइंग है एंड इसी के ऊपर फ्रोसलेस बेस्ड है।
Number nine Whiscash. Whiscash एक जापानीज मॉन्स्टर जिसका नाम नामाजू है उसके ऊपर बेस्ड है। नामाजू एक जाइंट कैटफिश है जो कि काफ़ी सालों पहले एक लेक में दिखी थी और यार उस उन लोगों का कहना है कि ये जो कैटफिश है ये इतनी ज़्यादा गुस्सैल है कि ये जब भी पानी के अंदर जाती है तो यार उसके हिलने डुलने से पूरी जगह पे अर्थक्वेक आते हैं। और यार अगर हम लोग विशकैश की बात करें तो यार विशकैश भी कुछ ऐसी चीज़ें कर रहा था उस एपिसोड में। वेल वो एपिसोड तो भाई हमारे टेलीविज़न से ही हटा दिया गया था, लेकिन यार विशकैश एक ground and water type Pokemon है और यार इसको अर्थक्वेक जैसे अटैक काफ़ी अच्छे से आते हैं। और यार तुम लोग मानोगे नहीं, ये जो नामाजू था असल में इसको पहले किसी ने पाला था और यार उसको इतना ज़्यादा बड़ा कर दिया था। अब उसके मास्टर ने इसको छोड़ दिया था जिसकी वजह से वो हम मतलब बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा था भाई नामाजू को, जिसकी वजह से नामाजू बहुत ही ज़्यादा गुस्सैल बन चुका था और वो लोगों को बहुत ही ज़्यादा परेशान करता था। और अगर पानी ज़्यादा ही सर के ऊपर चला जाता था तो वो मॉन्स्टर उन लोगों को खा भी जाता था। और यार ये सही में बहुत ही ज़्यादा क्रीपी स्टोरी है।
Number eight Lotad. तो लोटैड एक वाटर एंड ग्रास टाइप का पोकेमॉन है जो कि कापा के ऊपर बेस्ड है। अब कापा के बारे में मुझे लिटरली एक वर्ड भी बोलने की जरूरत नहीं है because ये इतना ज़्यादा फेमस है ही। लाइक जापान के अंदर तो इसके ऊपर टन्स ऑफ स्टोरीज है एंड इसी वजह से ये इतना ज़्यादा पॉपुलर है, जिससे हमें काफ़ी सारे अलग अलग एनिमेस में भी देखने को मिला, जैसे कि डोरेमोन या फिर शिनचैन या फिर निंजा हथौड़ी, जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर एनिमेस है। एंड इन्हीं एनिमेस की वजह से जापान के बाहर भी काफ़ी सारे लोगों को कापा के बारे में पता चला एंड उसके बारे में जानने लगे, जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया। और कापा को इन एनिमेस के अंदर बहुत ज़्यादा फ्रेंडली दिखाया जाता है ऑफकोर्स, क्योंकि इसको किड्स देखते हैं, बट असलियत में इतने फ्रेंडली नहीं होते ह्यूमंस के साथ। बल्कि जब ह्यूमंस नदी के किनारे जाते हैं तो ये लोग ह्यूमंस को मार के खा जाते हैं एंड इनके फेवरेट फूड आइटम भी ह्यूमन के ऑर्गन्स ही होते हैं। अब कापा बेसिकली एक क्रिएचर है जो कि पानी के अंदर रहता है एंड वो दो पैरों पर खड़ा हो सकता है बिल्कुल इंसानों के तरह। एंड ऐसा कहा जाता है कि जो उसके सर पे कंटेनर होता है बिल्कुल लोटैड की तरह एंड उसके अंदर पानी भरा हुआ होता है एंड अगर एक बार उसके अंदर से पानी खत्म हो गया तो वहीं पे कापा की मौत हो जाएगी।
नंबर सेवन मैनेट्रिक। ये एक इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन है जो कि बेस्ड है एक राइजू नाम के मॉन्स्टर बीस्ट के ऊपर। ये भी बेसिकली जापानीज मिथ ही है। कहा जाता है कि यार ये जो बीस्ट था जो कि काफ़ी पहले रहा करता था, ये एक वाइट कलर के फर में घिरा हुआ एक डॉग है जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा था और यार उसकी जो कि फर है उसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी आती थी और यार ये का अपनी कुछ पावर्स की मदद से काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक वोल्टेज वाले थंडरस्टॉर्म्स को भी गिरा सकता था। और यार इसके क्लॉज इतने ज़्यादा पावरफुल थे कि यार ये एक साथ तीन ट्रीज़ को छील सकते थे। और यार इसके पीछे की एक बहुत ही ज़्यादा हॉरिफाइंग चीज़ ये है कि यार ये जो बीस्ट था ये बेसिकली लोगों के बीच में जाकर उनकी जो कि नाभि है उसके अंदर जाकर छुप सकता था और समय आने पे वो उसी आदमी को मार के बाहर भी आ सकता था।
Number six Jinx. तो जिंक्स एक ह्यूमन लाइक पोकेमॉन है जो कि एकदम रियल वुमेन का तरह दिखती है एंड ये आइस एंड साइकिक टाइप की पोकेमॉन है। अब जिंक्स बेस्ड है एक यामाउबा नाम के जापानीज माइथोलॉजी के ऊपर। अब इनके ऊपर काफी अलग अलग तरह की स्टोरीज है, जिनमें से एक जो कि काफी ज्यादा कॉमन है वो है कि ये लोग पहाड़ों के ऊपर रहा करते थे अपना घर वगैरह बना के एंड जो ट्रेवलर्स वहाँ पे से पास होते थे उनको ये लोग फूड एंड रहने के लिए एक रात ऑफर करते थे। और ये ट्रेवलर्स के लिए बहुत अच्छा ऑफर होता था क्योंकि यार ट्रेवलर्स के पास भी ऑफकोर्स कुछ खाने वाने के लिए कुछ अच्छा नहीं होता था एंड घर भी नहीं होता था, तो इसलिए वो लोग इसके घर में रह जाते थे एक रात के लिए। अब रात होने से पहले ये लोग ट्रैवलर्स को काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रीट करते थे, बट जैसे एक बार रात हो जाती थी एंड सामने वाला ट्रैवलर सो जाता था, ये लोग उसको मार के खा जाते थे।
नंबर फाइव मिवाइल। मिवाइल एक जापानीज मिथ जिसका नाम है फुंटकुची ओना, इसके ऊपर बेस्ड है। बेसिकली ये काफ़ी ज़्यादा फेमस मिथ है और काफ़ी सारे स्टोरी में इसका जिक्र किया है जापानीज लोगों ने। अगर हम मिवाइल का एक डिज़ाइन देखें तो इसके अंदर तुम लोगों को क्या दिख रहा है, सामने तो इसका मुंह नहीं है लेकिन पीछे जो इसके बाल है बेसिकली यही उसके मुंह है।
और यार ये काफ़ी ज़्यादा क्रीपी स्टोरी है। बेसिकली फुंताकुची ओना एक ऐसी महिला है जिसका भाई मुंह नहीं था और यार उसी महिला से एक कंजूस आदमी शादी कर लेता है। वो ये सोचता है कि ये इसका मुंह नहीं है तो वो कुछ खाएगी नहीं, तो उसके पैसे भी बचेंगे, जिसकी वजह से वो उसके साथ शादी कर लेता है। और एक दिन ऐसा आता है कि यार उस उसके पति उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करता है, तो यार ये जो उसकी पत्नी होती है वो उसके पति को ही खा जाती है। और ये काफ़ी ज़्यादा क्रीपी स्टोरी थी।
Number four Sneasel. तो स्नीजल एक डार्क आइस टाइप की पोकेमॉन है जो कि बेस्ड है कमाईताची नाम के एक जापानीज माइथोलॉजी के ऊपर। तो इस माइथोलॉजी के हिसाब से कुछ क्रिएचर्स हुआ करते थे जिनके यार क्लॉस काफी ज्यादा शार्प होते थे, जैसे कि स्नीजल के होते हैं ऑफकोर्स, क्योंकि वो उसका ओरिजिन है। एंड इन क्रिएचर के पास काफी सारे अलग अलग तरीके की एबिलिटीज होती थी, जैसे कि इनविजिबल हो सकते थे, मतलब कि किसी को दिखाई नहीं देंगे। एंड इनकी स्पीड तो अलग ही लेवल पे थी, आप इनको देख भी नहीं पाओगे। और ये अपने क्लॉस का इस्तेमाल करके ह्यूमंस को काट देते थे, मतलब कि कोई भी ऐसे रास्ते पे चल रहा हो उसको काट के चले जाते थे। एंड इनके पास ये भी एबिलिटी होती थी कि जहाँ पे इन्होंने कट मारा है वहाँ से ना ही खून निकलता था एंड ना ही उस इंसान को दर्द होता था, मतलब कि कुछ भी महसूस नहीं होता था।
Number three Espeon. Espeon basically based है एक जापानीज स्पिरिट कैट, जिनको काफ़ी लोग डीमन कैट के नाम से भी जानते हैं, और उनका नाम है बैकेनेको। स्टोरी के हिसाब से वो कुछ कैट्स थी जो कि काफ़ी टाइम तक एक ही जगह पे रही अपने मालिक के इंतज़ार में, और यार वो स्पिरिट्स बन गई। और यार उनको कहा जाता है स्प्लिट टेल कैट्स। और वो कैट्स इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि उन्होंने उनके पास्ट में काफ़ी सारे डीमंस एंड स्पिरिट्स को अकेले ही मिलकर मार दिया था। लेकिन यार जापानीज स्टोरीज़ के हिसाब से ये दोनों ही कैट के पास अलग अलग पावर्स है, अलग अलग स्टोरीज़ के हिसाब से। और यार ये कैट्स इतनी ज़्यादा ख़तरनाक है कि इन्होंने काफ़ी सारे डीमंस को एक ही झटके में मार डाला था। और यार जापानीज़ लोग ये कहते हैं कि बच्चों को घर पर अकेला रात में नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं तो ये कैट्स उन बच्चों को मार देगी।
Number two Drowzee. तो ड्राउजी एक साइकिक टाइप का पोकेमॉन है एंड इसका ओरिजिन दो जगह से आता है, एक तो एनिमल से एंड एक जापानीज माइथोलॉजी से जो कि है बाकू। अब बाकू जापानीज माइथोलॉजी में एक क्रिएचर है जो कि यार बच्चों की बैड ड्रीम्स को ईट करता है, मतलब कि अगर किसी बच्चे को गंदे ड्रीम्स आ रही है यानी कि बेकार ड्रीम्स आ रही है तो उसको तीन बार बोलना होता था बाकू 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 एंड फिर बाकू वहाँ पे आ जाता था एंड उसके ड्रीम्स को खा के चले जाता था, फिर वो बच्चा आराम से सो सकता था। बट आप इसमें सोच रहे हो इसमें क्रीपी क्या था, तो here comes a twist. तो ज़्यादातर तो बाकू बैड ड्रीम्स खा के चले जाता था, बट जब उसका पेट नहीं भरा हो तो बच्चों की होप्स एंड फीलिंग्स भी खा लेता था, मतलब कि अपने पैशन को फॉलो नहीं करते थे और ना ही उनको कुछ फील होता था। मतलब सच में कितना ज़्यादा क्रीपी एंड उन बच्चों के लिए कितना बुरा होता था। तो इस वजह से काफ़ी क्रीपी कैरेक्टर बन जाता है जापानीज माइथोलॉजी का एंड इसी के ऊपर ड्राउजी बेस्ड है।
Number one Ninetales. Ninetales एक फायर टाइप पोकेमॉन है और यार वो बेस्ड है जापान की एक बहुत ही बड़ी स्पिरिट पे, जो कि नाइन टेल फॉक्स के नाम से भी तुम लोग उसको जानते ही होगे। उसका नाम मैं नहीं ले रहा हूँ, तुम लोग स्क्रीन पे खुद पढ़ लो। और यार वही नाइन टेल फॉक्स की जो कि स्पिरिट थी भाई हम लोगों को नारुतो एनिमे में भी दिखाई गई थी। अब यार तुम लोगों को जैसे कि पता है भाई वो जो कि फॉक्स की स्पिरिट थी वो इतनी ज़्यादा पावरफुल थी कि यार उन, उसने काफ़ी सारे विलेज अकेले ही तबाह कर दिए थे, जिसकी वजह से मतलब सब लोग मारे गए थे, काफ़ी लोग। और तुम लोग जानते हो यार उस स्पिरिट की स्टोरी कितनी लंबी है, तो उसको मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लेकिन यार वो एक क्रीपी स्पिरिट है।
सो, बस वीडियो के अंदर इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड लाइक हम रखते हैं फाइव हंड्रेड लाइक्स का। अगर आप लोग फाइव हंड्रेड लाइक्स को अचीव करवा देते हो तो इसका पार्ट टू भी जल्द आएगा। एंड दोनों के चैनल को यानी कि मेरे चैनल को एंड POKE MATRIX जिस पे आप ये वीडियो देख रहे हो सब्सक्राइब कर देना। एंड मिलेंगे ऐसे ऑसम वीडियो के साथ। Until then good bye.